हाय एवरीवन, रोज़ रोज़ अगर आप दाल सब्जी रोटी खा के बोर हो गए हैं और आपके बच्चे भी डिमांड करते हैं कि कुछ नया उनके Tiffin box में होना चाहिए ना, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर उन्हें बना के खिलाएं। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्रीमी चिकन पास्ता की रेसिपी। आज मैंने यहाँ पर चिकन का इस्तेमाल किया है। अगर आप चिकन स्किप करना चाहते हैं ना, तो उसमें ढेर सारी वेजीज डाल दीजिए, बहुत ही यमी और डिलीशियस बन के तैयार होता है। इसे आप उनके Tiffin box में सर्व कर सकते हैं या फिर गर्मा गर्म आप उसे डिनर में भी सर्व करें। तो चलिए मेरे किचन में और देखते हैं किस तरीके से मैंने Chicken Pasta को बनाया है। तो यहाँ पर पैन में आपको दो टेबलस्पून ऑयल ले लेना है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और उसे आप एक मिनट के लिए फ्राई कर लेगा लो मीडियम फ्लेम पे। आप चाहें तो यहाँ पर अदरक और लहसुन को घिस के भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने चिकन लिया है, ये 300 ग्राम चिकन है। इसे वॉश करके क्यूब्स में कट कर लिया था। आप चाहें तो इसे लंबा लंबा भी कट कर सकते हैं। मिक्स कर देना है और तीन चार मिनट के लिए इसे आप इस तरीके से फ्राई कर लें ताकि जो चिकन का कलर है ना वो थोड़ा चेंज हो जाए। तो देखिए यहाँ पर चिकन का कलर भी चेंज हो गया है। थोड़े से मसाले और सॉस डालेंगे। आधा teaspoon Kashmiri red chilli powder जो अच्छा कलर देगा। आधा टीस्पून यहाँ पर मैंने चिली फ्लेक्स डाला है। नमक डाल देना है यहाँ पर स्वाद के अनुसार। अब यहाँ पर एक टेबलस्पून मैंने डाला है चिली सॉस। उसके साथ साथ एक टेबलस्पून मैं यहाँ पर डाल रही हूँ पेरी पेरी सॉस। अगर आपके पास पेरी पेरी सॉस नहीं है तो आप स्किप कर दिएगा। अब यहाँ पर एक टेबलस्पून डाल देना है टोमेटो केचप। उसके साथ एक टीस्पून यहाँ पर डाल दिया है मिक्स्ड हर्ब, आप उसकी जगह पे ओरिगेनो भी डाल सकते हैं। और आधा टीस्पून यहाँ पर काली मिर्चों का पाउडर डाल दिया है और इन सबको अब आपको मिक्स कर देना है। तो यहाँ पर फ्लेम को आप लो मीडियम पे रखिएगा। अगर आपको लग रहा है कि चिकन को पकने में मतलब पानी का कमी है तो आप यहाँ पर तीन चार टेबलस्पून पानी डाल दिएगा और इसे अब आपको ढक के पकाना है लो मीडियम फ्लेम पे तब तक जब तक आपका चिकन बहुत अच्छी तरीके से कुक ना हो जाए। तो देखिए इसे मिक्स कर दिया, अब मैं इसे ढक दूँगी। तो देखिए यहाँ पर जो चिकन है वो बहुत अच्छी तरीके से पक गया है। मसाला भी आप देख सकते हैं थोड़ा ड्राई हो गया है। तो अब हम यहाँ पर अपनी वेजीज डालेंगे। तो आज मैं वेजिटेबल्स में यहाँ पर ग्रीन और रेड कलर का शिमला मिर्च यूज़ कर रही हूँ और उसी के साथ साथ एक मीडियम साइज़ की प्याज थी जिसे मैंने स्लाइस कर लिया था। आप चाहें तो यहाँ पर कॉर्न्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्रोकली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप कैबेज आपको पसंद है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सब कुछ डाल दिया है और अब आपको इसे कम से कम तीन चार मिनट के लिए पका लेना है, तब तक जब तक ये जो वेजीज हैं हल्की सी सॉफ्ट ना हो जाए, मतलब इनको हमें क्रंच नहीं ख़त्म करना है। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने स्प्रिंग ऑनियन डाल दिया था और अब हम यहाँ पर डालेंगे क्रीम। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार बड़े चम्मच क्रीम डाला है। ये फ्रेश क्रीम है, आप चाहें तो घर की फिटी हुई जो मलाई होती है ना वो भी डाल सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर मैंने दो टेबलस्पून मायोनीज़ भी डाला है और अब मैं यहाँ पर डाल दूँगी चीज़। तो यहाँ पर मैं एक चीज़ का स्लाइस इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा चीज़ी पास्ता चाहिए तो यहाँ पर आप मोज़रेला चीज़ डाल सकते हैं। चीज़ कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से डालिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैंने सिर्फ एक ही स्लाइस का इस्तेमाल किया है। मैं यहाँ पर चेडर चीज़ इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पर मोज़रेला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है और गैस को अब आप ऑफ़ कर दिएगा। तो यहाँ पर जो चिकन का मसाला है ना हमारा बन के तैयार हो गया। तो यहाँ पर पास्ता भी कुक होकर बॉईल होकर रेडी हो गया है। यहाँ पर मैंने तीन कप पास्ता को पानी में उबाला, उसमें थोड़ा सा नमक और एक टेबलस्पून ऑयल डाल के पकाया था ताकि ये ना जो ये पास्ता है वो एक दूसरे से चिपके ना। पास्ता किस तरीके से बॉईल करना है, जब आप पास्ते का पैकेट लेंगे उसके पीछे इंस्ट्रक्शन लिखा रहता है, आप उसे फॉलो करिएगा, ठीक है। पानी सारा ड्रेन कर देना है और इसे एक दो बार ठंडे पानी में धो लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर सॉस के लिए कढ़ाई में मैंने यहाँ पर डाल दिया है सॉस। तो यहाँ पर थ्री फोर्थ कप मैंने पास्ता सॉस डाला है। इसे पकाने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी कुक होता है, बस हमें इसे गर्म करना होता है। नमक डाल देना है स्वाद के अनुसार। स्टार्टिंग में मैंने आधा टीस्पून नमक डाला था, एक टीस्पून यहाँ पर मिक्स्ड हर्ब डाल दिया है, उसी के साथ साथ आधा टीस्पून यहाँ पर काली मिर्चों का पाउडर डाला है और एक टेबलस्पून भर के डालिएगा टोमेटो केचप। इन सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। आप देख सकते हैं कि जो पास्ता का सॉस है काफ़ी गर्म हो गया है। तो अब हम यहाँ पर अपना पास्ता डाल देंगे जो बॉईल करके रखा हुआ था। देखिए बिल्कुल भी एक दूसरे से चिपक नहीं रहे हैं ये। तो हमेशा पास्ता बॉईल करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि उसमें तो पानी जब आप बॉईल करें तो उसमें आप एक से दो टेबलस्पून ऑयल डालें और एक टीस्पून नमक डाल के इसे बॉईल करें, ठीक है। तो पास्ता को अच्छी तरीके से आपको सॉस में मिक्स कर देना है। देखिए पास्ता जब भी बनाते हैं तो बीच बीच में आपको टेस्ट करते रहना चाहिए कि उसमें नमक सही जा रहा है कि नहीं, अगर कम है तो आप एडजस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने दूध डाला है। दूध डालने से क्या होता है, एक तो आपका जो सॉस बनता है वो थोड़ा क्रीमी भी हो जाता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने आधा कप दूध डाला था, मिक्स कर दिया है। फ्लेम आपको मीडियम पे रखना है। मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर अपना डाल देंगे चिकन का और वेजिटेबल्स का जो हमने मसाला बनाया था ना, वो पूरा हम यहाँ पर डाल देंगे। देखिए मैंने यहाँ पर डाल दिया है। इसे मिक्स करना है अच्छी तरीके से। अगर आपको लग रहा है कि मैंने आज चीज़ बहुत कम यूज़ किया है तो आप बेशक अपने में चीज़ का इस्तेमाल ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे बच्चों को चीज़ ज़्यादा पसंद होता है। तो देखिए यहाँ पर मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद इसे गार्निश करिएगा आप स्प्रिंग ऑनियन से और बहुत ही मज़ेदार सा हमारा यहाँ पर क्रीमी चिकन पास्ता बनकर रेडी हो गया। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। बच्चे हमेशा नई नई डिमांड करते हैं कि उनके Tiffin box में कोई अच्छी सी रेसिपी हो जिसे वो इंजॉय कर सकें। तो आप अपने बच्चों को एक बार ज़रूर इस तरीके से पास्ता बना के खिलाइएगा। अगर आप चिकन नहीं खाते हैं तो उसकी जगह पे ढेर सारी वेजीज डाल दिएगा। आप इसे लंच बॉक्स में भी ले जा सकते हैं और रात के डिनर में भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो चलिए मिलते हैं अगली आसान सी और सिंपल रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।